आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूं कि किस तरह से आप नेचुरली अपने बालों को कलर कर सकते हैं without causing any sort of harm to your hair. मैं कोई केमिकल ट्रीटमेंट आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं कर रही हूं, मैं आप लोगों के साथ एक नेचुरल वे डिस्कस कर रही हूं जिसको यूज करके आप अपने बालों को वो पेपीनेस दे सकते हैं, वो चार्म, वो कलर, वो ग्रूमिंग दे सकते हैं एंड बिलीव मी कंडीशनिंग दे सकते हैं। Yes, it is one of the finest ways कि आप अपने बालों को कलर भी कर सकते हैं, कंडीशन भी कर सकते हैं एंड बिलीव मी ऐसा न्यूट्रिशन आप अपने बालों को दे ही नहीं सकते। क्यों नहीं दे सकते भाई? कभी ये ब्लैक लगते हैं, कभी मैजेंटा लगते हैं, कभी मरून लगते हैं, कभी ये ब्लैक लगते हैं। मेरे चैनल पर सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न ये है कि मेरे बालों का कलर है क्या। तो मैंने सोचा कि आज आपसे बात की जाए और आपको बताया जाए कि मेरे बालों का एक्चुअल कलर क्या है और कैसे है। Hello to my beautiful people out there, welcome back to the channel. I hope you all are doing wonderfully great. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और बहुत मस्त हैं। आज जो रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो शत प्रतिशत नेचुरल है, आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ है, आपको किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। बहुत सारे लोग जो मुझसे जुड़े हुए हैं वो समझ चुके हैं। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ अबाउट heena application. मैं अपने बालों को कलर करने के लिए मात्र एक चीज का एप्लीकेशन बहुत लंबे अरसे से करती आई हूं और वो है हेना। बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि हेना के यूजेज से बाल ड्राई हो जाते हैं। बिल्कुल हो जाते हैं। हेना, इंडिगो, ये जितनी भी नेचुरल डाइज होती हैं ये आपके बालों का मॉइस्चर इस्तेमाल करती हैं आपके बालों को कलर देने के लिए। लेकिन इसका सोल्यूशन है, जो मॉइस्चर वो आपके बालों से लेते हैं आपके बालों में कलर करने के लिए, वही मॉइस्चर हम एक्सटर्नली आपके बालों को प्रोवाइड करेंगे, जिससे आपके बालों में जो डिहाइड्रेशन वाला प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है एंड आपके बालों में किसी प्रकार का कोई नेगेटिव साइड इफेक्ट नहीं होता। जितने भी केमिकल ट्रीटमेंट्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो आपके बालों के लिए, believe me it's a trap. मैं कोई सुनी सुनाई बात आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही हूं। I have myself been in this particular trap कि कलर कराने से बालों में जो नेगेटिव पॉइंट्स आ जाते हैं। I have been a victim of that. Four years have gone and जो वाइट हेयर का डेंसिटी uh, है बालों में वो बढ़ता जा रहा है। जी हाँ, let me show it to you the white hair I have at this point of time. If you can see, I don't know, otherwise I put a picture over here. These are my white hair. मतलब इतने ज्यादा बाल वाइट हो चुके, इधर नहीं है ज्यादा, इधर ही ज्यादा है।
So can you see? So this is the condition of my hair and सिर्फ एक बार का केमिकल ट्रीटमेंट, मैंने बार बार नहीं कराया, मैंने सिर्फ एक ही बार केमिकल ट्रीटमेंट कराया है एंड उसका ये सिला मिला है मुझे। I would warn, literally warn the people जो कि केमिकल ट्रीटमेंट कराने के लिए काफ़ी उत्सुक रहते हैं एंड तत्पर रहते हैं कि कब मौका मिले और हम कलर करा लें। Please give this a try जो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मैं अपने बालों के लिए हिना प्रिपरेशन कर रही हूँ एंड uh, मैं हिना कैसे प्रिपेयर करती हूँ अपने लिए। मेरे बालों में कोई रेड कलर नहीं आता है, मेरे बालों में बहुत सारे डिफरेंट कलर्स आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट शेड्स आते हैं, क्योंकि मैं हर बार heena application अलग तरीके से करती हूँ। uh, कभी बरगंडी कलर चाहिए तो I use beetroot, coffee colour चाहिए, I mean brown colour चाहिए तो I use coffee and so many other things. तो इस तरीके से when I keep changing my henna, henna is a constant, I keep using henna, लेकिन हिना के प्रिपरेशन के लिए I keep changing the stuffs that I put in henna. That's why my henna is so colourful, my hair are so colourful and कभी आपको कोई शेड दिखता है, कभी कोई और डोमिनेंट शेड दिखता है। So that's how it works. So I hope I have made my point very clear to all of you और आप लोगों को समझ आ चुका है कि chemical treatments are not for our hair. लेकिन अगर आपको समझ नहीं आया है और आप केमिकल ट्रीटमेंट्स अभी भी अपने बालों के लिए कंटिन्यू करने वाले हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, करते रहिए। जिस दिन अपने बालों में आपको पहला व्हाइट स्ट्रैंड दिखे, you know the place where to come back. Preity Prerna का चैनल कहीं नहीं जा रहा है, ये वीडियो एग्जैक्टली यहीं पर है। You can come back, check out what needs to be done and do it for yourself. तो आज भी मैं हिना का प्रिपरेशन अपने बालों के लिए करने वाली हूँ। Let's check out कि मैं अपनी हिना अपने बालों के लिए कैसे प्रिपेयर करती हूँ। तो हिना प्रिपरेशन के लिए सबसे पहले हमें प्रिपेयर करना होता है एक डिकॉक्शन। मेरी कोशिश रहती है कि मैं हिना को प्लेन वाटर में सोक ना करूं और कोई ना कोई न्यूट्रिटिव डिकॉक्शन रेडी कर दूं जिसमें कि हिना को सोक किया जाएगा। तो आपके पास चॉइसेस हैं कि आप या तो चाय पत्ती का पानी प्रिपेयर कर सकते हैं या फिर आप कॉफ़ी का पानी प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि एट टाइम्स what happens, किसी को सिर्फ कॉफ़ी सूट करती है बालों के लिए, किसी को सिर्फ चाय पत्ती सूट करती है। अगर आप दोनों को मिक्स कर देंगे इन the first attempt तो आपको you know एक नेगेटिव इम्पैक्ट मिलेगा, तो अल्टीमेटली पूरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होगा। इसीलिए आप इंडिविजुअली बारी बारी ट्राई कीजिए, क्योंकि दोनों ही चीज़ें मुझे सूट करती हैं। इसीलिए आज जो मैं डिकॉक्शन रेडी कर रही हूँ उसमें अगेन मैंने एक ग्लास पानी लिया है। आप पानी अपने जितनी आप हिना भिगा रहे हैं उसके हिसाब से लीजिए, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर मैंने पैन में एक ग्लास पानी लिया है, बड़ा ग्लास पानी, and one tablespoon of चाय की पत्ती I am going to take. तो ये एक one tablespoon of tea leaves and I am going to use One tablespoon of coffee, आप कोई भी कॉफ़ी यूज़ कर सकते हैं, absolutely no problem. So this is one tablespoon of coffee जो मैंने यहाँ ले लिया, अप्रॉक्सीमेटली वन टेबल स्पून, आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पर ये डिकॉक्शन रेडी हो रहा है। आप इसको एक बॉईल आने तक इंतज़ार कीजिए। जैसे ही बॉईल आ जाए, एक या दो बॉईल में आप इसको बंद कर देंगे और ठंडा होने के बाद आप इसको छान कर ले लेंगे, आपका डिकॉक्शन रेडी हो जाएगा।
पाँच सौ बोल दिया तेरे को यार, पाँच हज़ार।
So for the preparation of the henna, सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो है लोहे की कढ़ाई। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं यहाँ पर आंवला का इस्तेमाल करने वाली हूँ तो आंवला लोहे की कढ़ाई में हिना को काफ़ी अच्छा डार्क शेड देता है। तो जिन लोगों को लाल रंग नहीं पसंद है हिना का, उनके लिए प्रेफरेबली लोहे की कढ़ाई काफ़ी अच्छी है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है फॉर now, सो आप किसी भी बर्तन में कर सकते हैं, नो वरीज। सो सबसे पहली चीज़ जो हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं वो है हिना। मेरी फेवरेट हिना है पतंजलि, नुपुर एंड your biotique. ये तीन मेरे फेवरेट ब्रांड्स हैं। हाउएवर क्योंकि बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं, so I have been very very experimental, तो इसीलिए मैं बहुत डिफरेंट डिफरेंट हिना ट्राई कर रही हूँ। मैंने रिसेंटली ये ट्राई की थी जोव्स की हिना, जो मुझे काफ़ी पसंद आई थी। So I am again using it today. मेरे बालों की लेंथ के हिसाब से ये दो पैक्स यूज़ होंगे। आप अपनी लेंथ के हिसाब से हिना को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, absolutely no problem.
So this is your first pack. That's your second pack.
ये मैंने लोहे की कढ़ाई में ले ली है हिना, दो पैक हिना के लगे हैं मेरी लेंथ के हिसाब से, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद अब मैं यूज़ कर रही हूँ खादी नेचुरल्स के, ये मेरे पास पाउडर्स अवेलेबल हैं रीठा आंवला शिकाकाई के, तो मैं तीनों के ही वन टेबल स्पून यूज़ कर रही हूँ इनटू the Hina. सो ये सबसे पहले मैं जो यूज़ कर रही हूँ ये है रीठा। So one spoon of reetha into the bowl. So that's your reetha. रीठा की क्वांटिटी आप थोड़ी सी ज़्यादा ले सकते हैं क्योंकि ये शैम्पू का काम करता है, तो थोड़ा फ्रॉथी कर देता है हिना को when you wash it, shampoo जैसी कंसिस्टेंसी हो जाती है। Second is your shikakai. Shikakai आपके बालों को का डॉक्टर कहा जाता है, शिकाकाई को आपके बालों का डॉक्टर कहा गया है क्योंकि ये किसी भी तरह की परेशानी आपके स्कैल्प पर क्यों ना हो, फंगल इन्फेक्शन या किसी भी तरह की कोई परेशानी। So one tablespoon of shikakai powder goes into the this thing.
आंवला। तो यहाँ पर हमारे पास है दो packet henna, one tablespoon of shikakai, one tablespoon of amla and एक से थोड़ा ज़्यादा यानी कि डेढ़ चम्मच है रीठा पाउडर। इन सभी चीज़ों को मैं इस डिकॉक्शन से आ, मैं मिक्स करने वाली हूँ, सोक करने वाली हूँ। And here goes the decoction. आप चाहें तो थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिए। आप थोड़ा थोड़ा करके डिकॉक्शन इसमें डालते जाइए और इसको अच्छे से भिगाते जाइए। कोई भी लंप नहीं रहना चाहिए because that's the key thing कि आपका जो एप्लीकेशन होगा वो काफ़ी स्मूथ होगा। एंड not only application, जब आप इसको धोएंगे वो भी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। हमें इस हिना को ओवरनाइट सोक करना है, इसलिए आप पानी थोड़ा सा ज़्यादा रहने दीजिए क्योंकि जितने भी लम्प्स होंगे वो पानी अच्छे से सोक कर लेंगे और जब आप सुबह देखेंगे तो हिना काफ़ी ज़्यादा नॉर्मलाइज हो जाएगी, मतलब ज़्यादा पानी नहीं होगा उसमें। इसलिए आप रात के टाइम पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी उसमें डाल के रखें। So this is our henna prepared to be soaked overnight. आप इसको पूरी रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, आपको इसमें कुछ नहीं डालना है। कल ये थोड़ा सा ब्लैकिश हो जाएगी, taking the black colour from the iron kadhai, लोहे की कढ़ाई से हल्का सा कालापन इसमें आ जाएगा।
तो नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप देख सकते हैं हिना के ऊपर एक बहुत ही खूबसूरत सी काली परत आ जाती है, which is because of आंवला जो हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है, एंड ऑल्सो हमने यहाँ पर जो लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल किया था, इस वजह से हिना के ऊपर ये काली परत आई है। And believe me, this is what is going to give your hair the darker shade. जिनको लाल रंग पसंद नहीं है हिना की वजह से, वो इस तरह से हिना डेफिनेटली प्रिपेयर करें और आपको किसी प्रकार से कोई भी लाल रंग अपने बालों में नहीं मिलेगा। इसके बाद आपको एप्लीकेशन के लिए सबसे पहले अपने बालों को सुलझाना है और उसके बाद आप अपने हेयर डेंसिटी के बीचों बीच एक छोटा सा बन बना लीजिए, ऑब्वियसली यूजिंग the Hina, और इस बन के अराउंड आपको अपने सारे के सारे बाल अच्छे से घुमाने हैं। मैं एक वीडियो ऑलरेडी आप लोगों के साथ हिना से रिलेटेड शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें तो उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने step by step henna application अपने बालों के लिए कैसे करनी है ये आप लोगों के साथ शेयर किया है। So if you want to take help तो आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं।
So my beautiful people, I am done. आप देख सकते हैं शावर कैप लग चुकी है, हाथों का कलर आप देख सकते हैं सुंदर अच्छी है। ये सिर्फ एप्लीकेशन के दौरान है, हम बालों में तीन घंटे रखेंगे तो बहुत खूबसूरत रंग आएगा, no doubt in that. Another thing, कपड़े अपडेट you know obviously छिटकेंगे तो आप लोगों को कुछ ऐसा पहनना है जो अगर रुइन हो भी जाए तो ज़्यादा you know दुख ना हो। नेक्स्ट, शावर कैप मैंडेटरी नहीं है, लेकिन it will be very very convenient and easy for you to wash it off. क्यों? क्योंकि शावर कैप की वजह से ये गीली रहेगी और तीन घंटे बाद जब मैं इसको वॉश ऑफ करूंगी, इसको उतारूंगी तो हिना गीली ही होगी। अगर आप शावर कैप या पॉली बैग नहीं लगाते हैं तो हिना ऊपर से अकड़ जाती है, तो धुलने में थोड़ी सी परेशानी होती है, तो वो परेशानी ना हो इसीलिए आप इसको अच्छे से रैप कर लीजिए। अनदर थिंग, इसको रैप करने की वजह से थोड़ी गर्माहट प्रोड्यूस होती है, इस वजह से हिना टपकने लगती है। तो आप लोग एक रफ कपड़ा रख सकते हैं कि अगर हिना टपकती है तो आप उसको क्लीन कर सकते हैं, सिंपल। और आफ्टर थ्री आवर्स मैं इसको प्लेन वाटर से वॉश करने वाली हूँ। प्लेन वाटर से वॉश करने के बाद I am going to show you the amazing results. Stay tuned. So my beautiful people, देखा आपने क्या ब्यूटीफुल रिजल्ट्स मुझे मिले हैं। मैंने कोई शैम्पू, कोई कंडीशनर फिलहाल नहीं किया है and this is the result. All my grey hair completely covered. कोई लाल टोन नहीं आया मेरे बालों में, थोड़ा ब्राउनिश टोन है because मैंने बहुत ही खूबसूरती से हिना को रेडी किया था। तो इस वीडियो को बनाने का मेरा पर्पस ये था कि आप हिना के लिए थोड़े से कंफर्टेबल हो जाएं। हिना कोई फैशनेबल एंड you know वैसी कोई चीज़ नहीं है कि कलर के लिए कर रहे हैं। हाँ, अगर आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं अपने कलर्स के साथ तो it is an amazing tool, definitely try कीजिए। आप बहुत एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं अपनी हिना के साथ। आप हिना इतनी वर्सेटाइल है कि इसमें इन्फ्यूजन बहुत आसानी से हो जाता है। एप्लीकेशन थोड़ा सा तामझाम है, बट अगर एक बार आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आप भी एक्सपर्ट हो जाएंगे, जल्दी जल्दी एप्लीकेशन हो जाएगी एंड ये गजब के बेहतरीन रिजल्ट्स आप भी अपने लिए ले सकते हैं, नो डाउट। मैं बहुत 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 खुश हूँ इस एप्लीकेशन के रिजल्ट से एंड बिलीव मी, मैं हमेशा ही खुश होती हूँ because henna is something that give the life to my hair. And yes, Preity Prerna के बालों का जो सीक्रेट है वो I would say Hina ही है, because henna saved my hair from hard water, it saved my hair from dandruff and so many other problems as well. Henna is something that my hair actually reciprocates to. तो अगर आपके बालों को आप बहुत परेशान हो चुके हैं, आपको बहुत सारी परेशानियां बालों से रिलेटेड है, I would say एक बार ट्राई कर लीजिए। कुछ लोगों को हिना का जो एप्लीकेशन था वो काफ़ी कंफर्टेबल नहीं हुआ, उन लोगों के बाल ड्राई हो गए।
That's absolutely normal, ऐसा होता है। हिना का जो एप्लीकेशन होता है उसकी वजह से कभी कभी जो स्कैल्प है वो डिहाइड्रेट हो जाता है। ये सबके लिए होता है, राइट? कुछ लोगों के लिए ज़्यादा हो जाता है, that's all. मेरे साथ भी ये होगा, लेकिन आज जब मैंने इसको वॉश किया है तो मैंने दिन में वॉश किया था, अब शाम हो चुकी है, इसीलिए मैं नेचुरल लाइट में आपको नहीं दिखा पाई। अब मैं जम के चंपी करने वाली हूँ सरसों के तेल से, क्योंकि मैं सरसों का तेल का एप्लीकेशन करती आई हूँ, so it is very easy for me. लेकिन अगर आपने हमेशा से नहीं किया है तो आप जो ऑयल इस्तेमाल करते हैं आप उसका यूज़ कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड उसके बाद आप अच्छे से ब्रेडिंग कर लीजिए और tomorrow morning I am going to you know use shampoo to wash my hair. जी हाँ, असली मैजिक तो तब होगा, वो मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगी because मैं यहाँ पर वीडियो एंड करूँगी। और रिजल्ट्स तो आप लोगों ने देखे ही हैं मेरे बाल के कि कितने खूबसूरत रिजल्ट्स आते हैं। शैम्पू के बाद तो अलग सिल्कीनेस आ जाती है बालों में। ये हल्का सा जो दिख रहा है, शाइन तो अभी भी है खैर, लेकिन शैम्पू के बाद it is like beautiful and another level all together. So आप भी हिना के लिए बहुत कंफर्टेबल हो जाइए, कोई डरने वाली बात नहीं है। अगर आप अपने बालों के कलर के साथ एक्सपेरिमेंट्स करना चाहते हैं तो हिना एक सेफर ऑप्शन है as compare to the chemical treatments and highlights and whatever आप करते हैं। मैंने भी किया है, गलती की है, सुधारी है, हिना पे वापस आए हैं और हिना पर ही हैं। So please make beautiful use of this beautiful herb. Henna is something that can really cure your hair. So आशा करती हूँ ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do not forget to like the video. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बहुत से रीज़न आपको मिल चुके होंगे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, इसलिए do subscribe to the channel and also press the bell icon. बहुत सारे लोगों को नोटिफिकेशन नहीं जा रहे हैं, it is because आपने जो बेल आइकन है उसको प्रेस नहीं किया हुआ है। सो प्लीज़ preity prerna की जो ब्यूटीफुल रेमेडीज़ हैं आप उन्हें मिस बिल्कुल भी नहीं करना चाहेंगे, इसलिए press the bell icon, wait for the notification. M W F Monday, Wednesday, Friday, Preity Prerna would be there right in front of you all between eleven to twelve P M. So do wait for me like my entire family do. Thank you so very much. I'll see you all in the next video with something very magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और preity prerna के चैनल से जुड़े रहिए। I really appreciate your presence on my channel. Thank you so very much.